दार सुंदर साथ जी, आज वह स्वर्णिम दिन है जिस दिन मेराज नामक एक तन उत्पन्न होता है और कालांतर में उसी तन में स्वयं सच्चिदानंद परब्रह्म की आवेश शक्ति विराजमान होकर लीला करती है परमधाम की आत्माओं को जागृत करने के लिए और सारे संसार को परमधाम का वह दिव्य ज्ञान देने के लिए जिसको आत्मसात करके सारा ब्रह्मांड इस भवसागर से पार हो सकता है। आवश्यकता यह है कि आज श्री मेराज के जिस तन का जन्म हुआ था आज की तिथि पर, उस तन में जिस अक्षरातीत के आवेश स्वरूप ने विराजमान होकर लीला की, जिसको हम प्रेम से Prannath कहते हैं। Prannath का अर्थ ही होता है जो हमारे जीवन का आधार है, सभी प्राणियों की चैतन्यता का जो आधार हो, सभी ब्रह्मात्माओं की चैतन्यता का जो आधार हो, उनके प्रेम और आनंद का आधार हो, जीवन का आधार हो, वही तो Prannath है। मिराज के उस तन को सौभाग्य मिला कि अक्षरातीत के चरण कमल उस तन में विद्यमान आत्मा के धाम हृदय में बसते हैं और युगों युगों से संसार जिस अलौकिक ज्ञान की बाट देख रहा था, संसार को वो सबसे बड़ी उपलब्धि जो हुई वो परमधाम के अलौकिक अद्वैत ज्ञान की होती है। संसार में बड़े बड़े चक्रवर्ती सम्राट हो गए हैं जिनके पास अपार वैभव था, शक्ति थी, लेकिन समय का प्रवाह काल के गाल में सभी समा गए। एक अरब छियानवे करोड़ आठ लाख तिरपन हजार एक सौ बीस वर्षों से वर्तमान पृथ्वी का शीर्ष चक्र चल रहा है और आप सोचते हैं इस एक अरब छियानवे करोड़ आठ लाख तिरपन हजार वर्षों में कितने चक्रवर्ती सम्राट हो गए हैं, हम उनकी गणना नहीं कर सकते। कितने ऋषि मुनि योगी यति विद्वान संत महापुरुष भी हो गए हैं, उनकी गणना तो केवल हमें उतनी ही पता है जो हमें ग्रंथों में देखने को मिलती है। जिन महापुरुषों के बारे में किसी ग्रंथ में नहीं लिखा गया, हम लाखों ऋषियों को भी नहीं जानते हैं जो अपनी स्वर्णिम आभा बिखेर कर संसार से अदृश्य हो गए। लेकिन एक ऐसा व्यक्तित्व जो सबसे परे है, जिसके लिए वाणी कहती है, कई हुए कई होसी पर किन ब्रह्मांडो ना है। Prannath जी की महिमा के समान वाला न कोई हुआ है, न कोई है, न कभी होगा। जब ये बात कही जाती है तो हमारे ही समाज के कुछ महान विद्वानों को अच्छी नहीं लगती। उनका पुरुषार्थ यही होता है कि हम Prannath जी को छोटा कर दें। वो सोचते हैं कि यदि हम Prannath जी को संत कह देंगे तो शायद उनकी गरिमा बढ़ जाएगी। कुछ का कथन ये होता है कि हम दूसरे मत के अनुयायियों के सामने Prannath जी को संत के रूप में इसलिए परिभाषित करते हैं कि यदि ऐसा करेंगे तभी वे हमारी बात सुनेंगे।
आप देखिए, इस सृष्टि में जो भी पैदा होता है किसी न किसी से ज्ञान का आधार लेता है। कोई ऋषि मुनि हो, वो भी Veda उपनिषद दर्शन पढ़ेगा, व्याकरण पढ़ेगा, समाधियां लगाएगा, तब उसको ऋषि का पद प्राप्त होता है। योगी यति भी किसी से कुछ सीखते हैं। संत महापुरुष जो भी होते हैं किसी को गुरु बनाते हैं और कुछ न कुछ ग्रहण करते हैं, ध्यान साधना करते हैं। उनकी देखा देखी यदि हम Prannath जी को आचार्यों के स्तर पर देखते हैं और ये कहते हैं कि उनके गुरु श्री देवचंद जी थे, हम कहते थे देवचंद जी महाराज, Prannath जी महाराज, और यह कह करके हम अपनी अहमन्यता दिखाते हैं। इन वाक्यों के पीछे हम ये दर्शाना चाहते हैं कि हम कुछ विशिष्ट हैं, हमें अंग्रेजी भी आती है, हम बाहर के कई देशों में घूम चुके हैं, हम इतने बड़े बड़े कार्यक्रम करा चुके हैं। कहने का असर क्या है, जैसे Prannath जी हैं हम भी वैसे हैं, या अर्थात हमारा और उनका स्तर बराबर है। ये बहुत बड़ी भूल है। पहली बात तो ये देखिए, यदि आप Tartam-Vani का अनुशीलन करें तो आपको विदित होगा कि वाणी में वह ज्ञान है जो संसार के सभी धर्म ग्रंथों में मात्र संकेत रूप में था। सामान्य सी बात है, Hindu पक्ष को देखा जाए तो वेदांत के जो कीर्तन लिखे हैं वो देव वो भागवत में नहीं है। जो आधुनिक वेदांत का खंडन किया है, कली में देखा ज्ञान अचंभा, बातन महल रचे अति सुंदर चेजा जिमी न थंबा, अंग न इंती अंतस्करण वाचा, ब्रह्म न पहुंचे कोई, यूं कहीं साख पुरावे श्रुति फिर कहीं अनुभव हुए। ये तो कहीं भी भागवत में नहीं मिलती ये बातें। वेदांत के गुण रसों को उजागर किसने किया? क्या Prannath जी किसी के पास पढ़ने गए थे? पढ़िया नहीं फारसी ना कुछ हरफ अरब, सुनिया न कान कुरान को और खोलत मायने सब। किसी मौलवी के पास, किसी भी अरबी के विशेषज्ञ के पास श्री जी अध्ययन करने नहीं गए, लेकिन कुरान की वो बातें, हरफे मुक्तियात के जितने भेद हैं, कुरान में चौदह हरफे मुक्तियात हैं जिसमें सबके भेद वाणी में दिए हुए हैं। हाँ, खुल करके अलिफ ला मीम ऐन गैन और साद, छह हरफे मुक्तियात का तो नाम लेकर के लिखा गया है, लेकिन शेष सभी हरफे मुक्तियात जो चौदह कहलाते हैं उसका भी अर्थ वाणी में दिया हुआ है। आप सोचिए, जिसके बारे में कहा जाता है कि ये भेद केवल अल्लाह ताला को मालूम है, मिहराज को किसने बता दिया? यदि मिहराज और Prannath एक ही हैं और आप झिझक करते हैं यह कहने में कि, कि Prannath जी का स्वरूप क्या है, आप दूसरे पंथों के आचार्यों के देखा देखी आप Prannath जी को इतना छोटा स्तर कर देते हैं। निम्बार्क हुए, माधवाचार्य हुए, शंकराचार्य हुए, आप उन्हीं की तरफ़ Prannath जी को भी बना देते हैं, देवचंद जी को बना देते हैं, देवचंद जी के शिष्य उनको ठहरा देते हैं। आपने कभी सोचा है? यदि आप Veda का अनुशीलन करें तो आपको पता चलेगा कि Veda कहते हैं कि त्रिपाद ऊर्ध उदित पुरुष, त्रिपाद अमृत जिसको चतुष्पाद विभूति कहते हैं, पादों से विश्वाभूतानि त्रिपाद से अमृत दिव्य, इसके परे जो परम धाम है उसके बारे में सारा संसार मौन है। आज तक किसी ने भी नहीं लिखा है कि त्रिपाद ऊर्ध्वोदित पुरुष का वास्तविक अर्थ क्या होगा। अनुमान से कह दिया जाता है कि परमात्मा ऐसे है। सारी बात छोड़िए, पुरुष सूक्त का पाठ सभी लोग करते हैं। उसका मंत्र है सहस्त्र शीर्षा पुरुष सहस्त्रक्ष सहस्रपाद स भूमि सर्वत्र स्पृष्ट्वा तिष्ठत दशांगुलम। दशांगुल शब्द ब्रह्मांड का वाचक है और कहा जा रहा है कि परमात्मा जो इस ब्रह्मांड से परे भी है। पुनः आगे चलते हैं तो चतुष्पाद विभूति यानी Veda मंडल का ज्ञान मिलता है, किंतु Veda आगे कहता है कि त्रिपाद ऊर्ध्वोदित पुरुषा पादस्य यह अभवत। पुनः इस मंत्र की व्याख्या बिना तारतम्य ज्ञान के नहीं हो सकती। Prannath जी तो किसी Veda के विद्वान के पास गए भी नहीं थे पढ़ने के लिए। और सच बात यह है कि उस समय प्रस्थान त्रयी का युग था। जो विद्युत ग्रंथ लिखा है गया है विद्युत दमन के द्वारा, उसमें Veda का कोई मंत्र नहीं है, उसमें Veda का पठन पाठन था ही नहीं। और मुस्लिम आक्रांताओं के डर से, औरंगजेब के डर से कोई Veda की पाठशाला चला भी नहीं सकता था। लुका छुपी करके कुछ Veda के मंत्र रट लिए जाते थे केवल पूजा पाठ कराने के लिए। Veda का कोई विद्वान नहीं था उस समय देश में। लेकिन इतनी गुज बातें कहाँ से Prannath जी ने कह दी? इसलिए कि कोई मानवीय तन तो अवश्य था, लेकिन कोई मानव का व्यक्तित्व नहीं था। उस तन में स्वयं अक्षरातीत अपनी ह्लादिनी शक्ति श्यामा जी के साथ विराजमान है। उनकी हुक्म यानी आदेश की शक्ति स्वयं आवेश स्वरूप में है। पर ब्रह्म का जोश जिब्रील है, जागृत बुद्धि असराफील है। पर अनंत ब्रह्मांड जिसकी इच्छा मात्र से बनते हैं और लय हो जाते हैं, अक्षर ब्रह्म की आत्मा भी उस तन में है। आप सोचिए, ऐसे स्वरूप को यदि आप संत के रूप में कहते हैं, देवचंद जी के शिष्य के रूप में परिभाषित करते हैं, छत्रसाल जी के गुरु के रूप में आप दर्शाते हैं, और ये कहते हैं कि वो अरब में कुछ समय रहे तो उनको अरबी भाषा आ गई थी, तो कहीं ना कहीं आप उनके व्यक्तित्व का अपमान कर रहे हैं। जिस तन में अक्षरातीत ने लीला की है, उस तन की यदि आप गरिमा के लिए कुछ बोल नहीं सकते तो इस तरह की भाषा का इस्तेमाल अपना करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। पूरी वाणी में आप देखिए, रात से लेकर क़यामतनामा तक की वाणी एक ही बात पुकार पुकार कर कह रही है कि इस जागनी ब्रह्मांड में कौन आया है जिसके लिए सारा ब्रह्मांड प्रतीक्षा कर रहा था। आप सोचिए, एक चक्रवर्ती सम्राट होता है, सारे पृथ्वी लोक को जीत लेगा तो फिर भी क्या करेगा? कुछ वर्षों शासन करेगा और उसके पश्चात दुनिया से चला जाएगा। क्या वह सारे ब्रह्मांड को अखंड मुक्ति दे सकता है? क्या सृष्टि में कोई भी ऐसा व्यक्तित्व हुआ है जो यह सिद्ध कर सके कि हम सारे ब्रह्मांड के प्राणियों की मुक्ति का दवा लेते हैं? आपको ये बात हास्यास्पद लग सकती है कि यह कैसे संभव हुआ। इसलिए एक बहुत ही सरल सा मार्ग बता दिया है। घनघोर वनों में जाने की आवश्यकता नहीं, बड़े बड़े कर्मकांडों को करने की आवश्यकता नहीं। Tartam-Vani का चिंतन कीजिए, मूल मिलावे परम धाम का ज्ञान कीजिए। हद बेहद से परे परम धाम कैसे जाना है? आप घंटे, एक घंटे, दो घंटे बैठकर, घर पर भी बैठकर मूल मिलावे का प्रेम पूर्वक ध्यान कर लीजिए। एक सच्चिदानंद परब्रह्म पर अटूट निष्ठा रखिए। संसार में ऐसी कोई शक्ति नहीं है जो आपको भवसागर से मुक्ति पाने में बाधक बन जाए। आप योग दर्शन की बड़ी बड़ी समाधियों की सिद्धियों में हो सकता है कई जन्म लगा दें, लेकिन यदि मैं स्पष्ट रूप से कहता हूं कि कोई कुछ वर्ष क्या कुछ माह भी सच्चे हृदय से एक एक घंटे, दो दो घंटे भी मूल मिलावे का ध्यान कर ले तो निश्चित है कि भवसागर से पार हो जाएगा। यहीं बैठे बैठे यदि उसको परम धाम का आनंद लेना है, साक्षात परब्रह्म का साक्षात्कार करना है, तो चितवनी की एक अनमोल विधा दी अपने Tartam-Vani के चौदह ग्रंथों में संसार के सभी धर्म ग्रंथों के सार तत्व को दर्शाया और उन धर्म ग्रंथों में जो कुछ नहीं था, केवल संकेत मात्र था, उसका विशेष रूप से व्याख्यान भी दिया गया है। धर्म ग्रंथों के सारे रहस्यों को उजागर करने के साथ साथ खिलवत परिक्रमा सागर श्रृंगार में परम धाम का सारा धन ला करके मानवता के कल्याण के लिए दे दिया गया। यह कार्य आज तक कोई भी नहीं कर पाया था। और कैसी विडंबना देखिए इस समाज की, दुर्भाग्य है। ये बातें सुनकर दुख के आंसू भी आते हैं कि हमने Prannath जी को क्या समझा। एक ऐसा व्यक्तित्व जो केवल लीला करता है कि हमने तन का त्याग कर दिया, तन का त्याग नहीं करता है, समाधि अवस्था में बैठ जाता है और एक वर्ष तक छत्रसाल जी से बातें करता है, लालदास जी से बातें करता है, मुकुंद दास जी से बातें करता है, सबको निर्देशन भी देता है। पुनः ये समाज धाम गमन भी मनाने लगा है, कहता है कि Prannath जी का धाम गमन हो गया और परम धाम चले गए। यदि सूर्य अपनी किरणों को छोड़कर नहीं जा सकता तो Prannath अक्षरातीत भी अपनी आत्माओं को छोड़कर या ब्रह्मांड की मुक्ति का जो आशीर्वाद दिया है, एक अभय दान दिया है कि संसार के लोगों तुम चिंता न करो, मैं आया हूँ, तुम्हें इस भवसागर से पार कराऊंगा। क्या देखिए हम दुनिया जो इनको न करे अखंड। उनकी महिमा को हम सही रूप में प्रस्तुत करें तो ये हमारे जीवन की सार्थकता होगी। हम यह न भूलें कि यौवन, पद और धन आकाश में चमकती हुई उस बिजली के समान है जो क्षण भर के लिए होती है। हमें जो धर्म के क्षेत्र में बड़े बड़े पदों पर बैठाया गया है, इन पदों का अस्तित्व कितने समय तक रहेगा? हमारा शरीर इस संसार में कितने समय तक रहेगा? हम संसार में स्वयं की महत्ता के लिए Prannath जी को अपने बराबर तुलना कर रहे हैं। हाँ, परम धाम के दृष्टि से देखें तो आप और अक्षरातीत कोई दो नहीं है, लेकिन जब तक आपने पंचभौतिक तन धारण किया है, इस शरीर के धरातल पर आप उनसे अपनी तुलना नहीं कर सकते। आत्मिक धरातल पर तो आपकी आत्मा भी वही है जो अक्षरातीत है, किंतु शरीर की दृष्टि से आप कहें कि वो आचार्य हैं, मैं भी आचार्य हूँ, मैं भी वाणी की व्याख्या करता हूँ, उनकी वाणी है, वाणी के भेद खोलता हूँ तो मैं Prannath के बराबर हूँ, तो ये भ्रम है। कृपा करके आप Prannath की महिमा को संतों, महापुरुषों, कवियों और अन्य गुरुओं के समान न तोलिए, क्योंकि वाणी में सीधे तौर पर कहा है, रेहू नाई रेहू नाई सिद्ध साध संतरी भगत वैष्णव अपरस आचार। न मैं सिद्ध हूँ, न साध हूँ, न संत हूँ, न भक्त हूँ। लेकिन हम तो कहते हैं कि Prannath जी श्री कृष्ण के अनन्य भक्त थे। ऐसा कहते समय हमें जरा भी झिझक नहीं होती कि हमें स्वरूप की पहचान नहीं है कि श्री कृष्ण के तन में जो लीला करने वाला था वही तो Prannath जी के स्वरूप में लीला कर रहा है। हम भेद की रेखाएं खींचकर सारे समाज को क्यों लड़ा रहे हैं, क्यों घृणा की अग्नि फैला रहे हैं? हमारा नैतिक उत्तरदायित्व है कि हम ब्रह्मवाणी का रसपान करें, सबको प्रेम के धागे में बांधें। धामधनी ने क्या कहा है? प्रेम प्याला में भर भर पीऊं, त्रैलोकी छाक छकाऊं, चौदह भवन में करूं उजाला, फोड़ ब्रह्मांड पी पास जाऊं। इतना ऊंचा आदेश है ब्रह्मवाणी का, और हम केवल मंत्र को महत्ता देने लगते हैं। कितनी अंध परंपरा है, मंत्र की महिमा गाते हैं हम, जैसे दुनिया वाले जो कर रहे हैं उनकी नकल हम करते हैं। तो मुझे बहुत हंसी आती है कि तारतम्य भी हम किसी के सामने कह देंगे तो उसकी शक्ति घट जाएगी। यह जरूर है कि जब चिंतन का समय होता है तो मौन ही होना चाहिए, लेकिन आप तो ध्यान भी नहीं करते, चितवनी से आपको सो दूर हैं, और डंडा लेकर कहते हैं कि मंत्र बोल दिया तो अनर्थ हो जाएगा। अरे भाई, ये काम तो प्रवाही करते हैं बेचारे, जिनको अध्यात्म का कुछ पता नहीं है, जिनको प्राथमिक कक्षा नहीं मालूम है, जो शालिग्राम शिवलिंग की पूजा करते हैं, नदियों और पत्थरों की पूजा करते हैं, वो ये बातें कहते हैं। और आप Tartam-Vani के व्याख्याता होकर भी ये बात कहेंगे कि हम तारतम महामंत्र को किसी के सामने कह देंगे तो उसकी शक्ति कम हो जाएगी। ये कोई तांत्रिक मंत्र नहीं है कि इसकी शक्ति कम हो जाएगी।
पूर्ण से पूर्ण निकालेंगे तो पूर्ण ही रहेगा। तारतम ज्ञान का वो सूत्र है, अक्षरातीत की पहचान है। इसमें बताया गया है कि निराकार के पार के पार कौन है और इस ब्रह्मवाणी का चिंतन करने के लिए उसमें निर्देश दिया गया है। चिंतन करके उस प्राणेश्वर अक्षरातीत के युगल स्वरूप को हृदय में बसाने का निर्देश दिया गया है कि जब ये सुख अंग में आई तब छूट जाए विकार। और सीधे कहा गया कि सुखदेव ब्रह्मशिष्ट को तुम्हें अंगना नार। ये तो प्रतिज्ञा मंत्र है, निर्देशन है। हमें इसका चिंतन करने के लिए कहा गया। ये कहीं नहीं कहा गया कि माला लेकर के इसका इतने बड़ पाठ कीजिए। पूरी वाणी में देख लीजिए, बीतक में देख लीजिए, कहीं नहीं लिखा है कि एक हज़ार आठ बार, एक लाख, एक करोड़ बार तारतम महामंत्र का जप कीजिए। केवल प्रेम के मार्ग पर चलने के लिए कहा गया है। हमें प्रेम सुंदर साथ के प्रति अच्छा नहीं लगता। वाणी कहती है कि मोहे साहिबों ने जावे जो कहे साथ में कटकट वचन, हम फेसबुक पर अब सपनों की भरमार कर देते हैं। हम ऐसे प्रतिनिधि खड़ा कर देते हैं जो अश्लील भाषा में आक्षेप किया करते हैं। उनको Prannath जी की महिमा अच्छी नहीं लगती। आप Prannath जी की यदि महिमा को बढ़ा नहीं सकते तो उसको खंडित करने का प्रयास न करें। यह बात ध्यान में रखिए कि बीतक में 226 बार Prannath जी के स्वरूप को सीधे राज्य कहा गया है, 22 बार हक कहा गया है, चार बार अक्षरातीत कहा गया है। आपको किसने अधिकार दिया उनको संत महापुरुष का भी और आचार्य कहने के लिए? ऐसा कहकर यदि आप अपने को गौरवान्वित समझते हैं तो एक बहुत बड़ी भूल है। आप क्यामतनामा के उन शब्दों को याद कीजिए जिसमें कहा गया है कि इन मोती का मोल कहियो न जाए, ना किन्हू कानों सुनाए, सोई जले जो मोल करे और सुनने वाला भी जल मरे। Prannath जी की महिमा को शब्दों में जो बांधता है वो भी दोषी है, और जो उससे सुन करके चुप हो जाता है वो भी दोषी है। आप सोचिए वाणी क्या कहती है, सुनिए दुनिया आखिरी भाग बड़े है तुम, जो कबों की कानून ना सुनी सो करो दीदार खसम, सबका प्रीतम आया है, आया सबका खसम, सब शब्दों का उस्ताद, सारा ज्ञान जिसके चरणों की छत्र छाया की एक चरण धूली से निकलता है। आप उस Prannath प्राणेश्वर को जो हमारा हृदयेश्वर है, अखिलेश्वर है, प्राणेश्वर है, प्राणवल्लभ है, प्राणजीवन है, Prannath है, उसको आपने संतों की पंक्ति में खड़ा कर दिया केवल अपने अहं को पुष्ट करने के लिए। तो याद रखिए, ऐसा तो कोई ब्रह्मात्मा नहीं कर सकते।
परमधाम की ब्रह्मात्मा किसी भी अवस्था में Prannath जी को संत महापुरुष नहीं कर सकती है। कि छत्रसाल जी ने स्पष्ट कहा है, श्री ठकुरानी जी संग ले पधारे मेरे घर, धनी बिना तुम्हें और देखे सुन नहीं मिसल मातवर। वो परमधाम की ब्रह्मसृष्टि नहीं। क्षण भर के लिए यदि मान लिया जाए आप परमधाम की ब्रह्मसृष्टि भी है और दावे करके आचार्य संत महापुरुष कह रहे हैं, तो आप सोचिए जब परमधाम में राज्य के सम्मुख आपकी परात्म जागृत होगी तो आप क्या यही कह करके खुश होंगे कि मैंने आपको संत महापुरुष के रूप में बता दिया था? आपके पास तात्विक दर्शन है, आप सारे ब्रह्मांड को चमत्कृत कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आत्मबल होना चाहिए। आप Veda ओं का ज्ञान नहीं रखते, छह दर्शनों का ज्ञान नहीं रखते, उपनिषदों का ज्ञान नहीं रखते, तो आप सोचते हैं कि सारे संसार के लोग अनपढ़ हैं और इसलिए डर के मारे आप उनको संत महापुरुष सिद्ध कर देते हैं। आप Tartam-Vani के प्रकाश में Veda के विद्वानों का मार्गदर्शन कर सकते हैं, उपनिषद और दर्शन के विद्वानों को मार्गदर्शन कर सकते हैं। कट्टरवादी इस्लामिक जो मान्यताएं हैं उसमें तो दर्शन के लिए स्थान ही नहीं है। क्रिश्चियन विचारधारा कोई दर्शन को नहीं मानती। आप दार्शनिक सिद्धांतों से आप सारे संसार को नतमस्तक कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए तो एक विशाल हृदय चाहिए, अक्षरातीत की पहचान का भाव होना चाहिए कि हमें Prannath जी को किस रूप में प्रस्तुत करना है। युगों युगों से जिसकी बाट देख रही थी ये सारी दुनिया, अब वो आ गया तो उसके लिए हम इतने ओछे शब्दों का प्रयोग कृपा करके तो ना कहें। हम जब कहते हैं हमारी कि Prannath जी संत महापुरुष थे, देवचंद जी के चरणों में आकर उन्होंने महान तारतम्य ज्ञान प्राप्त किया, तो यह बताइए श्रीमुख वचन कहे Prannath ढूंढ कारणों अपनों साथ का क्या अर्थ? Prannath का अर्थ हमने क्या सोचा है? एक तन को Prannath का दर्जा दे दिया, तन अलग है और उसमें लीला करने वाला हमारा Prannath अलग है। जो मूल मिलावे बैठा है वो Prannath है, जो देवचंद जी के अंदर विराजमान होकर आवेश स्वरूप से लीला करता है वह Prannath है, जो श्री मिहराज के अंदर विद्यमान इंद्रावती की आत्मा के धाम हृदय में विराजमान होकर लीला करता था, करता है और भविष्य में भी छठे दिन की लीला के पूर्ण होने तक करता रहेगा, वह Prannath है। वो सबके हैं, उनको किसी जाति में, वर्ग में, प्रांत में न बांटिए। परमधाम की यह ब्रह्मवाणी सारे ब्रह्मांड के लिए आई है, केवल एक प्रणामी समाज के लिए, Nijanand संप्रदाय के लिए नहीं है। सारे संसार के लिए उसका द्वार खोलिए। इतने विद्वानों को तैयार कीजिए कि वाणी की गूंज सारे संसार में गूंजे। आप देखिए आज सारा विश्व विनाश के मुहाने पर खड़ा है। पता नहीं महाशक्तियां अपने अहंग में कब टकरा बैठे। और आप तो प्रतिदिन समाचार पत्र देखते ही हैं, समाचार भी सुनते हैं। चाइना में नास्तिकवाद का जोर रहा और एक नास्तिक व्यक्ति जो सवेरे से लेकर रात्रि तक मांस खाता है, शराब पीता है, उसे मानवता की अपेक्षा क्या की जा सकती है? और ये जब तामसिक शक्तियां जो भौतिक वैभव को लेकर के खड़ी हैं, अपने अहंग में, वर्चस्व में की लड़ाई में जब ये संघर्ष करेंगी तो दुनिया में कौन बचेगा? 300 वर्षों से हम वाणी को मंदिरों में छिपाए रखे हैं। यदि इस ब्रह्मवाणी को हमने जगह जगह फैला दिया होता, आज मुझे दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि एक बहुत बड़ी विकृत मानसिकता चल रही है कि सारा पैसा मंदिरों में लगा दो, शिक्षा पर कुछ नहीं खर्च हो रहा है। सोने के कलश भव्य बनाए जा रहे हैं, करोड़ों करोड़ों के मंदिर बनते जा रहे हैं। हम बारह-बारह करोड़ के एक एक मंदिर बना रहे हैं, आलीशान भवन बना रहे हैं, लेकिन शिक्षण संस्थाएं क्यों नहीं बना रहे हैं? ब्रह्मवाणी को फैलाने के लिए अच्छे विद्वान क्यों नहीं बना रहे हैं? यदि ब्रह्मवाणी के फैलाने के लिए विद्वान ही नहीं बनाएंगे आप, साहित्य सृजन ही नहीं करेंगे, रो गा करके अब थोड़ा बहुत कुछ स्थानों से टीकाएं निकली, अभी भी पूरी वाणी की हम कई भाषाओं में टीकाएं नहीं कर सकते हैं। आपको मालूम है कि बाइबल की दुनिया की कितनी भाषाओं में टीका है? कितना परिश्रम किया होगा उन लोगों ने बाइबल को अनेक भाषाओं में अनुवादित करने के लिए। सैकड़ों भाषाओं में बाइबल का अनुवाद हो चुका है। हम कहाँ खड़े हैं? हम तो एक मंत्र के लिए लड़ रहे हैं। जो अक्षरातीत आया है, जिसके नाम से मंत्र चला है, चाहे ब्रज में आया हुआ मानिए, चाहे जागनी में आया हुआ मानिए। अरे भाई, मंत्र तो बच्चों के लिए है, प्राथमिक कक्षा है। उसके स्वरूप का आप ध्यान नहीं करेंगे, उसकी वाणी का चिंतन नहीं करेंगे, दूसरे के हृदय में आप युगल स्वरूप की छवि नहीं बसाएंगे, केवल डंडा लेकर कहेंगे कि तुमने माला पहनी है कि नहीं, तिलक लगाया है कि नहीं, तारतम महामंत्र का पाठ किया है कि नहीं, तो आप तो समाज को एक अंधेरी गली में ढकेल रहे हैं जिसमें से कोई निकल ही नहीं सकता। ये जागनी नहीं है, ये तो सैन लीला कराने की प्रवृत्ति है। आज संसार कहाँ से कहाँ पहुँच गया और उसी बैलगाड़ी के युग में आप संसार को ले जाना, समाज को ले जाना चाहते हैं, केवल यही थोपते हैं। ब्रह्मवाणी के चिंतन के लिए आपका कोई प्रयास नहीं। करोड़ों करोड़ों के मंदिरों को आप खड़ा कर देते हैं जहाँ केवल घंटी घड़ियाल ही बजे, ब्रह्मवाणी की शिक्षण की कोई व्यवस्था न हो, विद्वानों के संरक्षण की कोई व्यवस्था न हो, तो इसे वाणी नहीं फैलेगी। आवश्यकता यह है कि Prannath जी के स्वरूप को आप समझिए, जो सबका था। कई देव दानव हो गए, कई तीर्थंकर अवतार, किन सुपने ना श्रवणो सो इत मिल्या नर नार। वो स्वयं आया है कहलाने के लिए मिहराज का उसने तन पकड़ा है, लेकिन वह स्वयं है।
और जिस अक्षरातीत है, जो परम धाम की आत्माओं को जगाने के लिए आए हैं, ईश्वरीय सृष्टि को जगाने के लिए आए हैं और सारे ब्रह्मांड को अखंड मुक्ति देने के लिए आए हैं, उसको एक सांप्रदायिक परिधि में न बांधिए। वो सारे ब्रह्मांड के हैं। आप सारे ब्रह्मांड को अपने हृदय के आंगन में सम, समेटने का प्रयास कीजिए। जाति पाति से ऊपर उठिए, वर्ग और प्रांत से ऊपर उठिए और सबको आत्मिक भावना से देखिए। बेचारे ये जीव लाखों जन्मों से, करोड़ों जन्मों से ये भटक रहे हैं, इनको परमधाम का मार्ग दिखाइए। आप करोड़ों करोड़ों के मंदिर बनाकर कोई धर्म की सेवा नहीं कर रहे हैं। मैं यही कहूँगा, मंदिर तो सोमनाथ का भी था। जब महमूद गजनवी ने गुरु ने हमला किया था, मथुरा और काशी के मंदिरों को तोड़ा था, न जाने कितने ऊँटों पर, घोड़ों पर, खच्चरों पर वो हीरे मोती लाद करके ले गया था। आप सारा पैसा जो मंदिरों में लगा रहे हैं, शिक्षा के नाम पर आप एक रुपया खर्च नहीं कर रहे हैं। कितने गरीब सुंदर साथ होते हैं जिनके पास पचास रुपये भी नहीं होते, पचास रुपये का दस रुपये नहीं होते कि एक छोटा सा साहित्य खरीद ले। आप उनको निःशुल्क साहित्य देने में योगदान दीजिए। शिक्षा बढ़ाइए, वाणी की शिक्षा का चारों तरफ गूंज कराइए। वाणी का ध्वज लेकर चलने वाले विद्वानों को संरक्षण कीजिए, उनको प्रेम और सम्मान दीजिए, तो आप अक्षरातीत से प्रेम कर रहे हैं। जब वाणी का अवतरण हो रहा था, महामती जी के धाम हृदय में युगल स्वरूप विराजमान होकर लीला कर रहे हैं, तो ऐसी विचित्र लीला होती थी, जो जिस रूप में उनको देखना चाहता था उसी रूप में प्रत्यक्ष उद्दर्शन देते थे। सुर असुर सबों को ये पद सब पर एक दया, देत दीदार सबन को साई, जिन्हों जैसा चिन्या। सारे ब्रह्मांड के हैं, Hindu के हैं, मुस्लिम के हैं, क्रिश्चियन के हैं, और जिन्होंने उनको जिस रूप में पहचाना, प्रत्यक्ष इन आंखों से दर्शन मिलता था। अब भी वो दर्शन मिलता है, मिल सकता है यदि हमारा विश्वास दृढ़ हो तो। लेकिन हमारा तो विश्वास ही नहीं है। हम तो सोचते हैं कि Prannath जी चले गए। यही तो सबसे बड़ी भूल है कि न हमने Prannath जी को समझा, न उनकी वाणी को समझा। शायद हम सारे धर्म ग्रंथ पढ़ लिए होते, एक कूप मंडुकता के दायरे से हम बाहर निकल गए होते, तो हमें पता चलता कि इतने अथाह ज्ञान को देने वाला कोई मनुष्य नहीं, कोई ऋषि मुनि नहीं, कोई देवी देवता नहीं, कोई अवतार तीर्थंकर या संत महापुरुष नहीं, वो तो वही सब है। जाको सब कोई खोज खोज ही एक खोले मैंने तीन। कौन आया है? स्वयं परब्रह्म। लेकिन हमारे अंदर तो साहस भी नहीं है किसी के सामने हम कह सकते हैं कि हम भाई देखिए ये Prannath जी की अलौकिक वाणी है, हम Prannath उसको मानते हैं जो हमारे जीवन का आधार हो, और इस तन में साक्षात परब्रह्म की आवेश शक्ति ने विराजमान होकर इस ब्रह्मवाणी को कहा था। यदि आपको विश्वास नहीं है तो इस वाणी का चिंतन कीजिए। यदि आप Hindu हैं तो Veda ओं के दार्शनिक सिद्धांतों से इसकी तुलना कीजिए। यदि आप मुस्लिम हैं तो कुरान से इसके सिद्धांतों की तुलना कीजिए। लेकिन वाणी के ज्ञान में गोते लगाए बिना तो हमारा आत्मविश्वास भी नहीं बढ़ेगा। हमको किसी कारण से कुछ सम्मान मिल गया है, कुछ हमारे पास धन है, कुछ हमारे अनुयायी हैं, तो इसका अर्थ ये नहीं कि हमको अधिकार मिल गया है कि हम Prannath जी की महिमा को खंडित करें। हीरे को कांच कहने के लिए हमें नैतिक अधिकार नहीं है। यदि आप Prannath जी की महिमा का गुणगान नहीं कर सकते तो कृपया उनकी महिमा को खंडित करने के लिए अपशब्दों का प्रयोग न कीजिए, उनको हल्के रूप में न कहिए, चीख चीख कर मत बताइए कि महामती Prannath एक महान संत हुए हैं और हम उनको राष्ट्रीय संत घोषित करते हैं। इससे बड़ा अपमान कुछ नहीं होगा। अन्य के लिए तो क्षमा है, लेकिन आप तो सुंदर साथ हैं, आपको समाज पूज्य मानता है। कृपया अपनी महत्ता को दर्शाने के प्रयास में Prannath जी की महत्ता को छोटा करने का प्रयास नहीं कीजिए। आप जितना प्राणेश्वर अक्षरातीत की महिमा का गायन करेंगे, संसार आपका गायन करेगा। आप ब्रह्मवाणी को जितना फैलाएंगे, आपका हुक्म भी फैलेगा, आपकी महिमा भी फैलेगी। इसलिए वाणी के प्रवाह को रोकिए नहीं, और यदि आप रोकना भी चाहेंगे तो आपके रुकने से रुकेगा नहीं। अच्छा यही है कि ब्रह्मवाणी के प्रचार में आप भी सहयोग दीजिए। युगल स्वरूप की छवि सबके हृदय में बसाइए। अब सबको ये दर्शाइए कि प्रीतम Prannath हमारे सबके लिए आए हैं। आज प्र-, प्रकटन का दिन है। मैं आशा करता हूँ कि सब सुंदर साथ ब्रह्मवाणी के उच्च आदर्शों को, उस अनमोल ज्ञान की अमृत धारा को सबके हृदय में प्रवाहित करने के लिए एकजुट होंगे, संकुचित बातों में लड़ेंगे नहीं। जैसा कि मैं देख रहा हूँ पिछले 25 वर्षों से केवल संघर्ष हो रहा है छोटी-छोटी बातों के लिए। इसका न वाणी से लेना है न परम धाम से लेना देना है, केवल अहं के वर्चस्व में लड़ाई हो रही है। और लड़ाई का एक वर्ग यही कहता है कि नहीं, हम Prannath जी को कभी अक्षरातीत मानेंगे ही नहीं, जबरन मंत्र के नाम पर विवाद खड़ा करेंगे ही। ये तो कोई कल्याणकारी सोच नहीं है। आज के दिन सब सुंदर साथ से मेरा विनम्र निवेदन है कि एक महान संकल्प लें कि हम ब्रह्मवाणी को चारों तरफ फैलाएंगे, वाणी के चिंतन में डूबेंगे और अपने धाम हृदय में युगल स्वरूप को बसाने के लिए कटिबद्ध हो जाएंगे। एक निवेदन आपसे ये भी करता रहूंगा मैं हमेशा कि जो करोड़ों करोड़ों के राजमहलों जैसे मंदिर और आश्रम बनाने की प्रवृत्ति चली है, इसको हटाइए। इसकी जगह ज्ञान केंद्रों की स्थापना कीजिए, जहाँ पुस्तकालय हो, ध्यान कक्ष हो, प्रतिदिन ब्रह्मवाणी की चर्चा गुचे और जहाँ से संदेश मिले कि हाँ कुछ विद्वान रहते हैं, ज्ञान का प्रकाश करते हैं। आने वाली पीढ़ी को आज की आधुनिक तकनीकों के माध्यम से शिक्षित कीजिए ताकि वह ब्रह्मवाणी के प्रकाश को लेकर सारे संसार में ज्योति जगाए। प्रणाम।